Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं Football गेम से रिलेटेड previous year में पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूं जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। एंड दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मेरे चैनल पे Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की सिलेबस के अकॉर्डिंग बिल्कुल फ्री में तैयारी कराया जाता है। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज इसमें previous year MCQ question के बनाए गए हैं और चैप्टर वाइज MCQ का प्रैक्टिस भी कराया गया है। और डेली बेसिस पे बेहतरीन तैयारी के लिए जुड़ जाइए मेरे चैनल पे, क्योंकि दोस्तों KVS की वैकेंसी भी आ चुकी है। यूपी टीजीटी की आपने भरा ही है फॉर्म एंड एलटी की वैकेंसी आने वाली है। और अदर स्टेट, चाहे किसी भी स्टेट का आप टीजीटी, पीजीटी, एलटी, जीआईसी कोई भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो उसी के अकॉर्डिंग है। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों, क्वेश्चन है कि Football खेल में हेड पास के समय शरीर के विभिन्न भाग के मांसपेशियों द्वारा उनमें से कौन गतिविधि यानी कि मूवमेंट प्रदर्शित किया जाता है? तो इसमें दोस्तों फ्लेक्शन एक्सटेंशन मूवमेंट होता है, यानी कि मुड़ना और फैलाना, या यानी फ्लेक्शन मतलब कोण कम होना और एक्सटेंशन मतलब कोण ज्यादा होना। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस खेल में खेलते समय कोई टाइम आउट नहीं दिया जाता? तो Football में दोस्तों खेलते समय कोई टाइम आउट नहीं दिया जाता। जैसा कि वॉलीबॉल में रेस्ट के लिए टाइम आउट प्रत्येक टीम को प्रत्येक हाफ में 30 सेकेंड का टाइम आउट दिया जाता है। और बास्केटबॉल में प्रथम हाफ में दो टाइम आउट और द्वितीय हाफ में तीन टाइम आउट एक एक मिनट का दिया जाता है, जबकि Football में कोई टाइम आउट नहीं दिया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसी प्रकार का इसको घुमा करके पूछा है, सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं दोस्तों। जैसे कि है क्वेश्चन है, सॉकर खेल में टीम द्वारा कितने टाइम आउट लिया जा सकता है? तो यहाँ पे कंफ्यूजन करने के लिए इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पे एक भी टाइम आउट नहीं दिया जाता है। जैसा कि दोस्तों सॉकर जो है खेल, सॉकर यानी Football खेल में टीम द्वारा एक भी टाइम आउट नहीं लिया जा सकता। एसोसिएशन Football को सामान्यतः Football या soccer कहा जाता है। दुनिया के सबसे लोकप्रिय खेलों में से एक है। यह एक सामूहिक खेल है, ग्यारह खिलाड़ियों के दो दलों में के मध्य खेला जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि Football खेल के प्रारंभ में कब गेंद खेल में यानी कि प्ले इन में होता है? तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, गेंद के अपने परिधि भर आगे जाने पर। जैसा कि दोस्तों Football के खेल में जब गेंद गोल लाइन को टच कर दे, यानी कि जमीन के संपर्क में या इसके ऊपर हवा में या पूर्णतः पार कर जाए, पार करके बाहर चली जाए गोल लाइन को, तो गेंद खेल के बाहर यानी कि बॉल आउट ऑफ प्ले माना जाता है, यानी गोल लाइन के बाहर चले जाए या टच कर दे तो ऐसी स्थिति में रेफरी द्वारा खेल को रोक दिया जाता है। इसके अतिरिक्त मैदान में हमेशा गेंद प्ले इन यानी खेल में होता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। खेल के प्रारंभ में जब गेंद अपने परिधि भर दूर आगे जाती है, अर्थात किक आप लेते समय लेने पर गेंद स्पष्ट रूप से स्थान परिवर्तित करे तो इसे खेल में माना जा मान लिया जाता है। किक ऑफ लेने वाला खिलाड़ी गेंद पर दोबारा प्रहार तब तक नहीं करता जब तक कि दूसरे खिलाड़ी द्वारा उसे खेल न लिया गया हो। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन होता है कि Football खेल का प्रारंभ कैसे होता है, तो किक ऑफ के द्वारा होता है। नेक्स्ट है, रूढ़ शब्द का किस खेल से संबंधित है? तो रूढ़ गुल्ली शब्द जो है Football से रिलेटेड है यानी संबंधित है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा Football क्लब सबसे पुराना है? तो इसमें शेफील्ड Football क्लब सबसे Football का सबसे पुराना क्लब है। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर अठारह को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सर्वाधिक प्राचीन Football क्लब है? तो भारत का सर्वाधिक प्राचीन Football क्लब है डलहौजी क्लब। इसकी स्थापना 1880 में पश्चिम बंगाल के कोलकाता में हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय Football महासंघ फीफा का गठन किस वर्ष किया गया था? जैसा कि दोस्तों फीफा का गठन किया गया था 21 मई 1904 पेरिस फ्रांस में, पेरिस फ्रांस में किया गया था। इसका मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्जरलैंड है। एंड प्रथम अध्यक्ष सी गुरिन फ्रांस के थे एंड वर्तमान अध्यक्ष गियानी इन्फेंटिनो स्विट्जरलैंड के हैं। 2018 से ये यहाँ पे है। नेक्स्ट दोस्तों, डुरंड कप प्रतियोगिता किस खेल से संबंधित है? तो डुरंड कप प्रतियोगिता जो है वह Football से रिलेटेड है। यह डुरंड कप Football टूर्नामेंट जो है वो भारत की सबसे पुरानी राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। भारत की सबसे पुरानी प्रतियोगिता कौन है? Durand cup.
ठीक है, नेक्स्ट है, जैसा कि दोस्तों डुरंड कप भारत की सबसे पुरानी राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता है। उसके अलावा और अन्य टूर्नामेंट है, Chakola gold trophy, Subroto cup, FIFA cup, अंतर्राष्ट्रीय Nehru gold cup, Merdeka cup, Asia cup, Rovers cup, IFA shield cup, Santosh trophy, DCM cup, federation cup, SAFF cup, Nehru cup, Copa cup, BC Roy trophy. Next question है, रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? तो Football से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से Football की सबसे पुरानी प्रतियोगिता कौन है दोस्तों? तो अभी तुरंत मैं बताई हूँ, डुरंड कप जो है Football की सबसे पुरानी प्रतियोगिता है। जैसा कि दोस्तों डुरंड कप 1888 में शिमला में स्थापित किया गया था, जो 1888 से 1940 तक शिमला में ही आयोजित होता रहा। उसके बाद अब यह आयोजित होता है दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संतोष ट्रॉफी का संबंध है, तो संतोष ट्रॉफी का संबंध किससे है? Football से। नेक्स्ट है, डुरंड कप संबंधित है तो Football से। नेक्स्ट है, सुब्रतो कप किस खेल से संबंधित है? तो Football से। नेक्स्ट है, नेहरू कप जुड़ा हुआ है तो यह Football से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट है, चकोला गोल्ड ट्रॉफी संबंधित है तो Football से। नेक्स्ट है, कोपा कप किस खेल से संबंधित है? तो Football से। नेक्स्ट है, डीसीएम कप संबंधित है तो Football से। इस प्रकार के कप एंड ट्रॉफी से क्वेश्चन पूछे गए हैं दोस्तों, previous ईयर के क्वेश्चन हैं ये पूछे गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Football यानी soccer के खेल में पेनाल्टी किक लेने का स्थान गोल से कितने गज दूरी पर होता है? तो कितने गज दूरी पर गोल लाइन से होता है? 12 गज दूरी पर, यानी कि मीटर में 11 मीटर की दूरी पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेनाल्टी किक किस खेल से संबंधित है? तो पेनाल्टी किक जो है वह Football से संबंधित है। इसके अलावा इसमें शब्दावलियां प्रयोग होता है, penalty kick, midfield, centre, striker, back pass, corner, forward, indirect kick, free kick, dribble, extra time, foul, goal, offside, scissors kick, banana kick, winger, sweeper, back throw in, volley, touch line, tie breaker, sudden death, corner kick, corner flag, fist, first half, half, second half, long tackle, hattrick, chip, chip, fair charge, cross kick off, goal kick off, total football, golden goal, golden boot आदि शब्दावलियों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्ट्राइकर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो स्ट्राइकर शब्द Football से संबंधित है। नेक्स्ट है, कॉर्नर किक किस खेल से संबंधित है? तो कॉर्नर किक भी है आपका Football से संबंधित।
ठीक है, जैसा कि दोस्तों Football जितने भी किक शब्द होंगे, किक शब्द का प्रयोग होते ही आप जान लीजिएगा कि वह Football से संबंधित है। जैसा कि कॉर्नर किक क्या होता है दोस्तों, जब अपने ही खिलाड़ी से बॉल टच होकर अपने गोल लाइन से ही बॉल बाहर जा, जाए तो वहां पे कॉर्नर किक दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि Football के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो आसन है कॉर्नर किक के समय विपक्षी किसी भी दूरी पर खड़े हो सकते हैं, जबकि ऐसा बात नहीं है दोस्तों। कॉर्नर किक के समय वह 10 मीटर 10 गज की दूरी पर खड़ा होगा, ठीक है, विपक्षी खिलाड़ी। एंड बी है Football मैच में एक रेफरी द्वारा निर्णय होता है, यहाँ पे ए ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। जबकि सी है थ्रो इन से सीधे गोल किया जा सकता है, जबकि थ्रो इन से गोल नहीं किया जा सकता दोस्तों। डी है किक ऑफ से सीधे गोल नहीं किया जा सकता, जबकि किक ऑफ से गोल किया जा सकता है, जबकि थ्रो इन से नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, Football मैच में एक रेफरी के द्वारा निर्णय होता है। जैसा कि दोस्तों Football मैच में निरीक्षण करने वाले अधिकारियों में एक रेफरी, दो लाइन मैन और एक टेबल अधिकारी होता है, जिसमें Football मैच में निर्णय रेफरी के द्वारा होता है। Football मैच का समय पैंतालीस पैंतालीस मिनट के दो हाफ में होता है, जिसमें मध्यांतर पंद्रह मिनट का होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, यानी कि नब्बे मिनट का कुल गेम होता है। नेक्स्ट है Football मैच में टाइम कीपर के रूप में निम्नलिखित में कौन कार्य करता है? तो जो Football में रेफरी होता है वही टाइम कीपर रूप में काम करता है। नेक्स्ट है Football के खेल में जब अतिरिक्त समय देने के बाद मैच का कोई निर्णय नहीं निकलता है तो रेफरी निम्न में किसके द्वारा मैच का फैसला करवाता है? तो पेनाल्टी किक के द्वारा। जैसा कि दोस्तों जब मैच टाई हो जाता है तो पंद्रह पंद्रह मिनट का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है। उसके बाद भी यदि टाई हो जाता है तो पाँच पाँच मिनट का पेनाल्टी किक दिया जाता है, पाँच पाँच की पेनाल्टी किक दिया जाता है प्रत्येक टीम को। यह क्रम तब तक जारी रहता है जब तक ग्रंथि न टूट जाए, जब तक कोई जीत न जाए, और उसके बाद भी निर्णय नहीं होता है तो सडन डेथ लागू होता है। नेक्स्ट है दोस्तों Football के खेल की अवधि कितनी होती है? तो नब्बे मिनट का होता है, जैसा कि पैंतालीस पैंतालीस मिनट के दो हाफ होते हैं, मध्यांतर पंद्रह मिनट का होता है और यह निर्णायक की सहमति से बढ़ाया भी जा सकता है। एंड दोस्तों जैसा कि जो Football में सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी होते हैं, स्थानापन्न खिलाड़ी, वो तीन गोलकीपर सहित होते हैं, बट नए नियम के अनुसार तीन से बारह स्थानापन्न खिलाड़ी नामित किए जा सकते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में जितने भी क्वेश्चन आए थे उसमें से तीस क्वेश्चन मैंने आज आपको आपके सामने प्रस्तुत किया है। नेक्स्ट वीडियो में आपके तीस क्वेश्चन और होंगे जो प्रीवियस ईयर में फुटबॉल से रिलेटेड पूछे गए हैं। तो दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर किया कीजिए, क्योंकि आपके लिए मैं इतना कर रही हूँ तो आप मेरे लिए बस एक शेयर कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए दोस्तों और बने रहिए मेरे चैनल पर डेली बेसिस पे। जो भी आपको डाउट होगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।